केंद्र सरकार ने प्याज निर्यात से प्रतिबंध हटाया है, जिसका परिणाम स्वरूप प्याज की कीमतों में इजाफा होने की संभावना जताई जा रही है। अब 1000 किलो प्याज पैंतालीस हजार आठ सौ से कम नहीं बेच सकेंगे। सरकार ने प्याज निर्यात से प्रतिबंध हटा दिया है। हालांकि 1000 किलो प्याज पैंतालीस हजार आठ सौ रुपये प्रति मैट्रिक टन पर बेचनी होगी। इसके साथ ही 40% निर्यात शुल्क भी चुकाना होगा। पिछले साल प्याज की कीमत 80 रुपए प्रति किलो तक पहुंचने पर सरकार ने निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया था। सरकार ने 31 मार्च 2024 तक प्याज निर्यात पर रोक लगाई थी। हालांकि कुछ देशों के अनुरोध के आधार पर इस शिपमेंट की अनुमति दी गई थी। पिछले महीने की सरकार ने फिर से बैन हटा दिया था। हालांकि महाराष्ट्र के किसान प्रतिबंध हटने का आग्रह कर रहे थे। अब सरकार ने ऐसे समय बैन हटाया है जब 7 मई को लोकसभा चुनाव के तीसरे चरण की वोटिंग होने वाली है। प्रतिबंध हटने की खबर आते ही नासिक जिले के लासलगांव मंडी में इसकी कीमतें औसतन 200 रुपये प्रति क्विंटल बढ़ गई है। लासलगांव कृषि उत्पादन बाजार समिति देश की सबसे बड़ी थोक बाजार मंडी है। शनिवार को मंडी में 200 क्विंटल प्याज आया। गुणवत्ता के आधार पर इसकी कीमतें 801 रुपये, दो हजार पाँच सौ इक्यावन रुपये और दो हजार सौ रुपये प्रति क्विंटल बेची गई थी। कैमरा पर्सन अजीत कुंवर के साथ मनीष टेमरे की रिपोर्ट।